हेलो फ्रेंड्स, मैं कमलेश, आप देख रहे हैं study material A to Z. Air force group C का सेकंड फ़ेज़ का एक और Admit Card दोस्तों यहाँ पे इनवाइट किया गया है। सारी चीज़ें इस वीडियो के अंदर हम उसके बारे में डिटेल से जानेंगे कि क्या प्रोसेस होगी और आपके स्किल और पीएफटी में क्या-क्या करवाया जाएगा, क्योंकि अभी से आपको तैयार रहना है, कौन-कौन से डॉक्यूमेंट आपको अरेंज करने हैं और आपको एक Admit Card और जो यहाँ पे इनवाइट किया गया है। और बरेली उत्तर प्रदेश का मैंने आपको रिव्यू कर दिया था, फेज सेकंड का Admit Card वहां से इनवाइट किया गया था। तो दोस्तों कंप्लीट वीडियो को देखिएगा और सारी चीज़ें इस वीडियो के अंदर आपको मिलने वाली है। तो जो भी कैंडिडेट नए हो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर कर लीजिएगा दोस्तों। और आपने अभी तक दोस्तों टेलीग्राम को ज्वाइन नहीं किया तो टेलीग्राम को ज्वाइन जरूर कर लीजिए, टेलीग्राम पे सारी अपडेट मिल जाती है। और कुछ कैंडिडेट भाई पैसे कमा रहे हैं तो ऐसे जो भी कोई कमेंट करता है तो भाई हमें आप जो ज़रूर अवगत कराएं। हो सकता है कि हम ध्यान ना दें, लेकिन आप जो नंबर आपके पास व्हाट्सअप नंबर है उनकी कमेंट मेरे पास ज़रूर सेंड कर दें ताकि उनको जो यहाँ पे हटाया जा सके। भाई इस प्रकार से जो मुझे कल ए, मैंने ये चेक कर लिया था बाई चांस यहाँ पे, तो यहाँ पे कैंडिडेट के द्वारा ऐसे जो पैसे मांग रहा था और क्वेश्चन भेजेंगे, ऐसा कुछ भी नहीं है भाई, एकदम नॉर्मल पेपर आ रहा है, पोस्ट रिलेटेड कुछ भी नहीं आ रहा है। और जो स्टेटिक जी के है वो आ रहा है और आपके यहाँ पे इंपॉर्टेंट है कि एयरफोर्स रिलेटेड क्वेश्चन आ रहा है। तो सारे टेलीग्राम पे डाल रखे हैं, टेस्ट सीरीज जो टेलीग्राम पे डाल रखी है। और अब सवाल होता है कि सर टेलीग्राम की टेस्ट सीरीज जो है उसमें यहाँ पे आंसर की कैसे दी जाती है, तो मेंशन यहाँ पे करवी मिल जाएगी कि कब इसकी आंसर की आई थी और कब ये टेस्ट सीरीज आई थी। तो दोस्तों ये जो अठारह नंबर टेस्ट सीरीज क्रम से लिखा आएगा, आंसर की भी यहाँ पे लिखी जाएगी उनतीस। दोस्तों जितना हो सके वीडियो को शेयर एंड लाइक कर दीजिएगा। चलिए नाउ तो दोस्तों यहाँ पे व्हाट्सएप पे मैसेज आ चुका था कि हेलो भाई कमलेश, मेरा एयरफोर्स का स्किल टेस्ट का Admit Card आ चुका है, मैं स्टाफ की क्या प्रोसेस होगी, सारी चीज़ें इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। ये इनका Admit Card है और आगे जो भी बातचीत हुई थी कि एग्ज़ाम कब था, तो एग्ज़ाम था दोस्तों इनका 22 जुलाई को, Admit Card आ गया 29 जुलाई को। तो थोड़ा सा इस चीज़ को भी फोकस में रखिएगा दोस्तों, आपका Admit Card जल्द आ जाएगा, कुछ का कुछ का जो धीरे करके आएगा तो कुछ को टाइम कम मिलेगा, ये सारी प्रोसेस होती रहेंगी। तो दोस्तों मैंने यहाँ पे बरेली उत्तर प्रदेश का आपको रिव्यू करवाया था। अब जो मैं यहाँ पे रिव्यू करने वाला हूँ, यहाँ पे ये जो Admit Card आया है वो आया है जोधपुर से। तो जोधपुर में मंडोर जोधपुर से इनका यहाँ पे एयर स्टेशन था, यहाँ पे इनका Admit Card आ चुका है। उनतीस जुलाई को Admit Card भेजा गया था, बाईस जुलाई को इनकी एग्ज़ाम कंडक्ट हुई थी। और यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरे भाई एयर स्टेशन मंडोर तेरह अगस्त को नौ बजे यहाँ पे रिप्रेजेंटेटिव होना है इनको। तो ये दोस्तों इनका देख सकते हैं यहाँ पे रिप्रेजेंट होना है, इसके लिए यहाँ पे ओरिजिनल डॉक्यूमेंट बोला गया है कि आपकी मैट्रिकुलेशन जो पास है वो आपकी पास मार्कशीट होनी चाहिए, वो भी ओरिजिनल होना चाहिए। जो भी डॉक्यूमेंट है अब आपको ओरिजिनल लेकर जाना है।
You are requested carry all the original document certificate copies of which were annexed along with the application at the time of applying for the post. तो दोस्तों जिस भी पोस्ट के लिए आपने अप्लाई किया है वो डॉक्यूमेंट यहाँ पे आपके पास होने चाहिएगा। Original experience certificate any climate अगर आपके पास है तो भाई कोई experience certificate. Medical certificate with PH category, ये दोस्तों ये जो ADMIT CARD है ये पीएच कैटेगरी में आया है, लेकिन कल वाला जो ADMIT CARD था वो नॉर्मल था। यहाँ पे ओरिजिनल बर्थडे सर्टिफिकेट, इसके लिए आप दसवीं की मार्कशीट को कैरी करके ले जाएंगे और आपका आता है ओबीसी एसटी के लिए जो भी है आपकी कैटेगरी की, वहाँ पे आपको इसका भी सर्टिफिकेट लगेगा। अगर आप स्पोर्ट्स का अगर है तो भी आप जो यहाँ पे ले जा सकते हैं। डोमिसियल सर्टिफिकेट यानी मूल निवास, ये सारी प्रोसेस आपकी होगी। उसके बाद यहाँ पे ले जाना है ओरिजिनल कॉल लेटर ले जाना है और आपको पर्सनल आइडेंटिटी प्रूफ जिसमें Aadhaar card, PAN card, driving licence, voter ID card, ये तो हो गए दोस्तों आपके डॉक्यूमेंट। अब आती है बात सर करवाया क्या जाएगा। तो दोस्तों मैं यहाँ पे बता देता हूँ, सबसे पहले स्किल, यहाँ पे देखिए ADMIT CARD आया है स्किल और पीएफटी दोनों के लिए, प्रैक्टिकल टेस्ट के लिए आप स्किल के लिए। स्किल का मतलब होता है कि आपकी जो भी आपका पोस्ट का नाम है उसके रिगार्डिंग कोई ना कोई वर्क करवाया जाएगा। मेस स्टाफ है तो आपको पता है भाई क्या वर्किंग होती है इसके अंदर, वही वर्क आपसे करवाया जाएगा। आपकी प्रोसेस देखी जाएगी। कुछ आपको मैंने रिव्यू भी दिए थे जिसमें आपको क्या करवाया जाएगा। जैसा पोस्ट का नाम है, एलडीसी है तो भाई टाइपिंग हो जाएगी, मेस स्टाफ है तो आपको पता है मेस का काम करना होता है, क्या क्या प्रोसेस होती है वो सारी चीज़ें करवा ली जाएगी। वो भी एक नॉर्मल टाइम के लिए, थोड़ा सा टाइम पीरियड के लिए आपको करवाया जाएगा और आपकी रैंक नोट की जाएगी। स्टोर कीपर वाले हैं तो भाई अरेंजमेंट करवा लिया जाएगा कि आप किस प्रकार से अरेंजमेंट करेंगे और कैमरा लगा होगा, वो सारी चीज़ें, कुछ अफसर होंगे वो आपकी चीज़ें जो एक्टिविटी नोट करते रहेंगे, पॉइंट वहाँ पे मेंशन आपके जो कर लेंगे और सारी प्रोसेस में आपको जो इस प्रकार से आपकी स्किल कंडक्ट होगी। रही बात आपके पीएफटी की, तो दोस्तों पीएफटी में रनिंग होता है, वेट वाला होता है। रनिंग आपकी 1600 मीटर के लिए रेडी रहिए कि आपको रनिंग जो लगभग आठ मिनट का टाइम देते हैं, कहीं पर भी टाइम नहीं देते हैं, राउंड के अकॉर्डिंग यहाँ पे करते हैं। तो आप जो खुद को अपने आप को 1600 मीटर के लिए तैयार कर लीजिए, इससे ज़्यादा आपको नहीं, और वो भी आठ मिनट के भीतर जो अपने आप को तैयार करने की कोशिश कीजिएगा, ठीक है। और वेट का आपको है, वेट का लगभग दोस्तों वजन आपको लेकर वहाँ पे एक स्थान से दूसरे स्थान पे जाना होता है, वो आपको ज़्यादा नहीं होगा, अकॉर्डिंग होगा आपके। तो ये सारी चीज़ें दोस्तों आपको करवाई जाएगी पीएफटी सेकंड के अंदर। पीएफटी, अ, जो फेज सेकंड है उसमें आपको ये सारी चीज़ें करनी होगी। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं कि आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और जो भी कैंडिडेट नए हो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर कर लीजिएगा दोस्तों, इसी प्रकार की अपडेट आपको मिलती रहेगी। तो मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए बाय, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।